बहुत समय पहले पवन देव की कृपा से अंजना को एक नन्हे पुत्र की प्राप्ति हुई। उसका नाम हनुमान रखा गया। हनुमान एक असाधारण बालक था। वो बहुत ही बहादुर, शक्तिशाली, निर्भीक तथा बुद्धिमान था। एक दिन भोजन लाने अंजना वन में गई थी। सोया हुआ हनुमान जाग गया। उसे बहुत भूख लगी थी। उसने चारों ओर अपनी माँ को ढूंढा किंतु वो नहीं मिली। खाना ढूंढा तो वो भी नहीं मिला। तभी बाहर लगे पेड़ के पीछे से उसे लाल लाल उगते हुए सूरज दिखा। उसे देखकर हनुमान ने सोचा, ये लाल फल तो बहुत रसीला लगता है, छलकत हनुमान है। उसे पकड़ना चाहा, पकड़ में नहीं आने पर वह उसे पानी आकाश में उड़ चला। सूर्य भगवान ने एक बंदर को तेज गति से अपनी ओर आते देखा। धीरे धीरे उसका आकार बढ़ता ही जा रहा था। सूर्य देव डरकर सहायता के लिए पुकारने लगे। पुकार सुनकर इंद्रदेव भागे हैं। काले काले बादल गिर गए और सूर्य के पीछे छुप गए, पर हनुमान की तेज गति से सूर्य बच नहीं पाए। उन्होंने सूर्य को निकाल लिया और चारों ओर अंधकार छा गया। इंद्र ने हनुमान से सूर्य को छुड़ाने की बहुत चेष्टा की पर असफल रहे। क्रोध में आकर उन्होंने अपने वज्र से हनुमान पर प्रहार किया। घायल होकर हनुमान धरती पर गिर पड़े। वह सिर के प्रहार से हनुमान की ठंडी टूट गई थी और चेहरा भूल गया था। हनुमान का ये हाल देखकर वायुदेव क्रोध हो उठे। वह हनुमान को लेकर पाताल लोक चले गए। वायु का चलना बंद हो गया। पशु पक्षी और मनुष्य को सांस लेना कठिन होने लगा। सभी देवता चिंतित होते हैं। वह सभी वायुदेव के पास आ गए। इंद्र ने हनुमान को चोट पहुंचाने के लिए उनसे क्षमा मांगी, किंतु वायुदेव का क्रोध शांत नहीं हुआ। तब शेष सभी देवताओं ने वायुदेव का क्रोध शांत करने का प्रयत्न शुरू कर दिया। उन्होंने हनुमान को भांति भांति के वरदान दिया। ब्रह्मा जी ने हनुमान को आशीर्वाद देते हुए कहा, कोई भी शास्त्र इस बालक को मार नहीं पाएगा। वह अपना आकार बदलने में समर्थ होगा और स्वेच्छा से कहीं भी जा सकेगा। अग्निदेव ने हनुमान को आशीर्वाद देते हुए कहा कि इस अग्नि जल नहीं पाएगी। अंत में इंद्र ने कहा, यह बहादुर बालक चिरंजीवी होगा। हनुमान को इतने सारे वरदान मिलते देख भाइयों देव अत्यंत प्रसन्न हो गए। पृथ्वी पर वापस जाने के लिए वे तैयार हो गए। सभी जीवन पुनः सांस लेने लगे। इन सभी आशीर्वाद के कारण हनुमान एक महान योद्धा बने।